दिया जा रहा है जो की ओपी शुकला जी की बुक से है जिसका समय दस मिनट होगा डिक्टेशन शुरूओगा पाँश सेकेंड बाद उपाध्यक्ष महदे इस बिल को इस सदन में लाने की आविशक्ता इसलिए पड़ी की इस समय जो पहले के राजपाल हैं बे अपने सिद्दान्त और आधर्स में गिरते चले जा रहे हैं जिस से देश के जन जीवन पर बुरा असर पड़ रहा है जो आदमी सम्भिदान के रक्षक के रूप में काम कर चुका हो राजपाल रह चुका हो और वही आदमी राजपाल ना रहने पर एसा कार्य करे जो जनता के विरुद जाता हो तो इससे यह मालूम होता है कि वह उसका जो आदर्स है उससे गिर रहा है उसके सामने उनके सामने हमेशा यह आदर्स रहना चाहिए की अधिक लोगों का हित हो और हम लोक राजपी स्थापना कर सकें जैसा की हमने अपने सम्भिधान में कहा है लेकिन देखने में यह आता है की बे एसा नहीं कर रहे है पेराग्राफ एक बात इस सिलसिले में मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जब यह कानून बना था उसमें यह बात शामिल थी की जो लोग दवे हुए हैं जिन जिन लोगों का शोशन होता है उनको कुछ सुवीदा मिले उनहें कुछ राहत मिले और इस प्रकार से उनका जीवन इस्तर उचा हो यह बात सब को मालूम है कि भारत के जो अखवार हैं उनके जो मालिक हैं बे प्राया वही लोग हैं जो धनी बर्ग से तालुक रखते हैं तथा उन से अपने हितों की रक्षा का कारे भी करवाते हैं इस कानून के बनने से उनको एसा लगा की हमारे जो हित हैं उनको धक्का लगेगा और कर्मचारी को कुछ जादा देना पड़ेगा उन्होंने इस कानून को जिसे इस सदन ने पास किया है चुनोती दी और बे कोट में गए और वहाँ पर भी हम यहे देखते हैं कि उस मुकदमे की पेरवी करने के लिए एक आदमी जो की राजपाल के इस पद पर कारे कर चुके हैं जाते हैं पेरग्राफ राजपाल के पद पर रहने पर तो हम जनकल्यान की भावना का समर्थन करें लेकिन उस पद को छोड़ने के तुरंत बाद ही हम उसके बिरुद्ध कार करें तो इससे यह सिद्ध होता है कि हमारे जो राजपाल हैं बे राजपाल की इज़्जत को धक्का लगा रहे हैं क्योंकि राजपाल एसे आदमी नियुक्त किये जाते हैं जिनका बड़ा सम्मान होता है और जो काफी पड़े लिखे होते हैं और देश के नेता होते हैं पेरग्राफ अध्यक्ष महदे खेती के साथ में दूत का भी बहुत बड़ा सम्मंद है यह कहता कहा जाता है कि इस देश में दूत की नदिया बहती थी मेरे भी ही जमाने में एक रुपे का बीस से दूत मिलता था परन्तु आज उसका भाव बहुत अधिक हो गया है आज हर व्यक्ति को दूद नहीं मिलता है आज हालात यह हैं कि ओरत को बच्चे को रोगी को दूद मिलना दूरलव हो गया है मैं चाहता हूँ कि हम अपनी योजना में जितना ध्यान उद्दोग धन्दे की और देते हैं इतना ही ध्यान पशुपालन की और नसल सुधार की और भी धें आज हम देखते हैं कि अमेरिका और कुछ दूसरे देशों में दूद की नदियां बहती हैं भारत में जो दूद की नदियां बहती थी बे आज अमेरिका आदी में बहती हैं हमारा देश निर्धन देश है हमारे यहां लोग फल फूल खाते हैं बहुत कम लोग ही यहां मास या अंडे खाते हैं उनको यदि दूद घी भी ना मिले तो इसका क्या नतीजा होगा इसका आप स्वयम अनुमान लगा सकते हैं अमेरिका में एक गाए काफी दूद देती है जबकि हमारे यहां की गाए ज़्यादा दूद नहीं देती हैं मैं आप से प्रातना करना चाहता हूँ कि इस समस्या को आप ठीक तरहा से हल करने की कोशिस करें इसकी और आप पूरा ध्यान दें मैंने आपकी रिपोर्ट को पड़ा है थोड़ा बहुत इस और ध्यान दिया जा रहा है इसकी कोशिस हो रही है भारत की जनसंख्या पचास करोड है और पांच लाग से अधिक यहां गाव हैं यहां पर इस तरह से काम नहीं चल सकता है पशू की आवादी बढ़ानी चाहिए उसकी नशल में सुधार किया जाना चाहिए जब तक अच्छी गाए नहीं होगी तब तक काफी दूद देश में नहीं मिल सकेगा पेराग्राफ खेती की उन्नती के लिए पानी, खाग, बीज, बेल, करज आदी की सुविधाओं का होना बहुत जरूरी है यह हमारे देश के लिए बहुत जरूरी है इसका कोई इंतजाम होना चाहिए और इस और पूरा-पूरा ध्यान दिया जाना चाहिए इन सब्दों के साथ में इन मांगों का समर्थन करता हूँ और आपने जो मुझे समय दिया है उसके लिए मैं आपको धन्यवाद देना देता हूँ पेरग्राफ इसके पूर्व की मैं आपका भाषन बंद करूँ एक और निवेदन आपसे करना चाहता हूँ मैं देखता हूँ कि देश में अभी भी बहुत सी नदियां हैं जिनके पानी का कोई उप्योग नहीं हो रहा है प्रेंड्स वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करो और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ साथ की हमारे चैनल मिस्टर स्टेनोग्राफर को सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल आइकन को ताकि इस चैनल पर आने वाले हर वीडियो के नॉट्फिकेशन्स आपको मिलते रहें